लखीमपुर खीरी जिले के भारत नेपाल सीमा पर उस समय हड़कंप मच गया जब जर्जर मार्ग होने की वजह से एक ब्लॉक ईंटों से भरा ट्रक साइड लेते वक्त अनियंत्रित होकर पलट गया। ट्रक पलटने से ट्रक ड्राइवर ट्रक में ही फंस गया। वहीं मौके पर पहुंचे लोगों ने बमुश्किल ट्रक ड्राइवर को ट्रक से निकालकर उसकी जान बचाई।
जानकारी के अनुसार यह हादसा लखीमपुर खीरी जिले के भारत नेपाल सीमा के गौरी फंटा कोतवाली क्षेत्र का बताया जा रहा है, जहां पर ब्लॉक ईंटों से भरा पानीपत से धनगढ़ी जा रहा ट्रक जर्जर मार्ग होने की वजह से ट्रक ड्राइवर के द्वारा साइड लेते वक्त अचानक ही अनियंत्रित होकर पलट गया, जिसका नंबर H R one zero two five बताया जा रहा है। वहीं ट्रक पलटने से क्षेत्र में हड़कंप मच गया। आनन फानन में मौके पर मौजूद कुछ रिक्शा चालकों के द्वारा ट्रक में फंसे ट्रक ड्राइवर गिरधर गोपाल को लगभग आधे घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद ट्रक से बाहर निकाला गया। वहीं ट्रक में फंसे होने के कारण ट्रक ड्राइवर गोपाल मामूली रूप से घायल हो गया, जिसे प्राथमिक उपचार के लिए सीएससी भेज दिया है।
हम पानीपत से आए हैं जी। हमारी गाड़ी ये रास्ता इतनी ख़राब है कि गाड़ी उतारते में पलट गई और दस वाले ना होते तो हमारी जान भी जा सकती है। हम आधा घंटा गाड़ी में फंसे रहे।
वहीं बातचीत में लोगों ने जानकारी देते हुए बताया कि भारत नेपाल सीमा का गौरी फंटा जाने वाला मार्ग काफी जर्जर अवस्था में है, जहां पर आए दिन दुर्घटनाएं होती रहती है। जर्जर मार्ग होने की वजह से आए दिन वाहन पलट जाते हैं, जिससे वाहन चालक सहित अन्य लोग भी गंभीर रूप से घायल हो जाते हैं। लेकिन जिम्मेदारों की लापरवाही के चलते अभी तक इस मार्ग को सही नहीं कराया गया, जिसके चलते लोगों में काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है। INBCN NEWS के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।